गरंटी बरंटी है इसकी कोई? नहीं स्टैबलाइजर भी नहीं लगवा रखा कहां भाया? कितनी बार कहां कि स्टैबलाइजर लगवा लो लेकिन ये मेरी सुनते कहा है अब मुझ बंद कर लो अपना अरे भाई साम सही तो कह नहीं बाभी जी एक बाई बताओ जब बिजली पीछे से आती है तो वोल्टेज ऊपर नीचे होती है ये इस्टैबलाइजर लगा रखा होता तो मुझे कॉल करने की जुरूत नहीं थी बस बस ज़्यादा ग्यान देने की ज़रूत नहीं है जिस काम के लिए बुलाया है वो कर एक घ्लास ठंडा पानी दे देना भाबी जी पानी तो है लेकिन ठंडा नहीं है ठंडा नहीं है फिर रहने दो क्यों? गरम पानी गले से नीचे नहीं उतरता क्या आरे? और ये कैसा मिस्तिरी बुलाया तुमने जब से आया बाते बनाए जा रहा है, यह नहीं कि पिरिज में हाथ लगा लूँ अरे भाई साब एक बाह बताओ, डॉक्टर के जाते हो तो जाते इंजेक्शन ठोक देता है या फूसता है, जानासता है कि क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है जाने दो ना भाईया, तुम बस फ्रिश ठीक करने में ध्यान लगा अपना वो तो कर दूगा मैडम, मेरे को लगता है इसका कंप्रेसर गया इना हाथ लगा है पता चल गया रोज का काम है, दस फ्रिश ठीक करता हूँ दिन में, कंप्रेसर के लावा है कैस के अंदा अच्छा कंप्रेसर ठीक करने में कितना खर्चा आएगा यह यह आजागा जी, आठ हजार रुपे, लेकिन गरंटी नहीं लूँगा अरे उनकी तो आदत है बात बात पर गुस्ता करने की आदा ठीक रही है, ठीक करवाओ तू बताएगा क्या ठीक है और क्या नहीं अरे तुम ही शान्त हो जो दो मिनिट के लिए एक तो वो तुम्हारे फाइदे की बात कर रहा है आज कल तो दो-चार साल में ही फ्रिज बदल देते हैं तू ज्यादा बरगला मत, जिस काम के लिए आया है वो कर कोई ज़रत ने ये फ्रिज ठीक करनेगी ये फ्रिज इसलिए खराब हुए ताकि इसकी जगा एक नया डबल दोर फ्रिज आ सके अरे आप लोग क्यो लड़ने लगे एक काम करो आप लोग मेरे साथ चलो मेरे बड़े भाई अगर ना फ्रिज का शोरूम है वहाँ जाके कोई भी फ्रिज उठा लो पात रही इस कबाड़े की तो ये वहीं अरजेस्ट करवा दूँगा और इसमें तेरा कमीशन अरे एक कमीशन की बाद कहां की है मैंने अरे एक तो अगला तुम्हें सही राय दे रहा है उपर से तुम क्या सही राय दे रहा है ऐसे मकैनिकों को अच्छी तरह जानता हूँ मैं दो-चार बीमारी फाल तु बताकर नया सामान करिदवा देते हैं अरे भाई साब मेर से ही गलती हो गई जो मैंने नए फ्रिज की राय दे दी कैसे ग्राम विकास सदिकारी हो तुम एक बार बताओ जब यही लोग बाहर जाते होंगे तो क्या चवी बनती होगी तुमारी कभी सोचा है तो क्या करूँ चवी के चक्कर में लुट जाओं सारे पैसे उड़ा दू अरे दस बीज लाग का फ्रिज नहीं आता जो तुमारी जेड जड़ जाएगी और एक बात बोलू जितने कंजूस तुम हो ना शुकर बनाओ भगवान का कि इतनी सुदर शुचील और अस्तिकी हुई है कोई और होती न भग जाती सभी बात है क्या सभी बात है और तुम ज़्यादा हां में हाने मिला रही इसके और तु क्या करने आता या फ्रिष्ठी करने आये था लेकिन तुम्हारी हरकते देखके लग नीरा कि फ्रिष्ठी करवाओगे इसमें मिट्टी का तेल डाल के आग लगा दो कबाड में और एक बड़ा मटका ले लो ठंडे पानी के लिए जैराम जी की राम राम अरे भीयर सुनो काज़ अरे नया तो तुम दिलवाने से रही कम से कम पुराना फ्रिष्ठी करवादो जाओ उसकी पीछे कोई जरुत नहीं है जब धर्ती पे फिर नहीं था तब भी तो लोग आराम से रहते थे और रही बाद ठंडे पानी की तो बड़ा मटका ले आउंगा जब तर से लोटते वक्त पी लेना ठंडा पानी ऐसा है अपने लिए छोटा मटका ले आना मुझे जरुरात नहीं है मैं चली दोबहर की ट्रेंज से माई के